नमस्कार प्रिय दोस्तों, मैं बादल वर्मा स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel ias point पर। दोस्तों आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, हम लोग अपने विश्व इतिहास के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें अभी तक हम लोगों ने अपने सात अध्यायों को कंप्लीट कर लिया है, जिसमें अभी तक हमने बात की रशियन रेवोल्यूशन के बारे में, फ्रांसीसी रेवोल्यूशन के बारे में और हिटलर के बारे में और प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में और कई सारे खेलों के बारे में भी हमने डिस्कस किया कि उन खेलों का और इन क्रांतियों का हमारे देश पर और पूरे विश्व पर क्या प्रभाव एक तरीके से पड़ा। तो देखो, जिन्होंने हमारी पहली वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप सभी लोग जाकर हमारी पहली वीडियो को देख सकते हैं। और कल की एक वीडियो पर जिसमें हम क्रिकेट से रिलेटेड उसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में डिस्कस कर रहे थे, तो एक मेरे प्रिय दोस्त का एक मैसेज आया कि सर ये बताइए कि जो भारत की स्वतंत्रता है उस पर क्रिकेट एक तरीके से क्रिकेट का भारत की स्वतंत्रता पर क्या प्रभाव पड़ा। तो आप लोगों ने एक काफ़ी फेमस मूवी है लगान, तो वो ज़रूर देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो आप उसको देख सकते हैं। तो उसमें इसी स्टोरी के बारे में बताया गया है जिसमें इंग्लैंड और भारत जो है आपस में क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है। तो क्रिकेट जब उस समय खेला जाता था तो लगान जो शब्द है आप लोगों को पता ही होगा, लगान है यानी कि किसानों पर लगाए जाने वाले ज़मीन पर जो कर होता है उसे हम लगान कहते हैं। तो जब क्रिकेट खेला गया इंग्लैंड और भारत के साथ, तो उसमें हुआ क्या, जब भारत जीती तो उनका जो लगान था ज़मीन पर, जो एक तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट लगान वसूल कर रही थी, तो वो उनका माफ़ कर दिया गया था। तो इसी के चलते कई सारे देशों से इंग्लैंड ने इसी तरीके की शर्त रखी कि या तो वो उनका लगान माफ़ कर देंगे या उनके देश को छोड़ करके चले जाएंगे। तो इसी तरीके से भारत में भी कुछ इसी तरीके का हुआ था। और अगर आपको इसमें और भी ज़्यादा डीपली इसके बारे में जानना है तो आप उस मूवी को ज़रूर देख सकते हैं, ठीक है। तो आज का हमारे जो चैप्टर है वो अंतिम चैप्टर है, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि जो पहनावा है उसका सामाजिक इतिहास क्या है। तो पहनावे का शाब्दिक अर्थ ये होता है कि जो हम अपने वर्तमान समय में एक तरीके से वेशभूषा पहनते हैं। आज जैसे कि वर्तमान समय में हम एक नया अलग हेयर स्टाइल रखते हैं, आंखों के लिए एक तरीके से हम एक चश्मा रखते हैं, या हमारे पहनने के लिए एक जीन्स होती है, टी शर्ट होती है, एक्सपेंसिव सी शर्ट होती है और बेल्ट होती है, शूज़ होते हैं। तो काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो हमारा एक पहनावा कहा जाता है। तो उसका सामाजिक इतिहास के बारे में हम आज के इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें।
ठीक है, तो आज हम डिस्कस करेंगे कि सामाजिक जो इतिहास है पहनावे का वो किस तरीके से क्या है। तो देखिए, तो आप लोग अब ये सोच रहे होंगे कि पहनावे का आखिर इतिहास से क्या लेना देना है। जैसे कि आप लोगों ने एक तरीके से क्रिकेट को लेकर के अपना एक मत बनाया था कि क्रिकेट का इतिहास से क्या लेना देना। तो हमने जब क्रिकेट की पूरी स्टोरी के बारे में जानने की कोशिश की तो हमें एक तरीके से पता चला कि क्रिकेट का एक तरीके से संपूर्ण विश्व पर क्या प्रभाव पड़ा और आज के वर्तमान जीवन पर हमारा क्रिकेट का एक तरीके से क्या प्रभाव है। यानी कि क्रिकेट को हम एक तरीके से अब किस नज़रिए से देखते हैं और उस समय किस नज़रिए से एक तरीके से क्रिकेट को देखा जाता था और किस तरीके से धीरे धीरे बदलाव आए। इसी तरीके से पहनावे को लेकर भी अब हम डिस्कस करेंगे और पहनावे के बारे में जब आप जानेंगे तो पहनावे को लेकर के आपके कई सारे जो विचार है वो बदल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो देखिए, कई जो वर्ग रहते, जो कई वर्ग होते हैं, यानी कि जैसे आप लेडीज़ हो गया, जेंट्स हो गया या औरत वो बच्चे होंगे, तो इनको लेकर के समाज में कुछ ना कुछ नियम होते हैं। यानी कि जो हमारी लेडीज़ हैं वो अलग वेशभूषा में हमें दिखने को मिलेगी, जो हमारे जेंट्स हैं वो हमें एक अलग वेशभूषा में देखने को मिलेंगे। ये तो बात पक्की है, ये आप लोग जो लोग हैं ये सभी चीज़ें जो है वो भली भांति जानते हैं। और जो बच्चे होते हैं वो एक तरीके से अलग वेशभूषा में होते हैं, यानी कि कोई ना कोई एक तरीके से जो नियम है वो उन पर एक तरीके से काम करता है। यानी कि जो लेडीज़ हैं वो लेडीज़ कपड़े ही एक तरीके से पहनती है, वो जेंट्स नहीं पहनती हैं। और जो जेंट्स हैं वो लेडीज़ कपड़े तो बिल्कुल भी नहीं पहनते हैं, ना ही आपने इस तरीके का कहीं पर देखा होगा। ठीक है, तो एक तरीके से जो ये कपड़ा है यानी कि जो पहनावे हैं वो क्या करते हैं, एक तरीके से हमारी सौम्यता और सुंदरता और शर्म और मर्यादा को दर्शाते हैं। और यानी कि वक्त के बदलते जो हम बदले विचार हैं, हमारे कपड़े हैं या परिवर्तन, इन विचारों की झलक जो है हमें आसानी से देखी जा सकती है। तो आधुनिक दुनिया के इस उदय में इतिहास के कपड़ों में कुछ बहुत सारे जो नाटकीय बदलाव है वो इन, उनका जो इतिहास है वो काफ़ी ज़्यादा जुड़ा हुआ है। और इस चैप्टर में आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि जो 19वीं शताब्दी है और 20वीं सदी है उसके बारे में हम उनके बदलावों के बारे में डिस्कस करेंगे कि पहनावे को लेकर 19वीं और 20वीं सदी में क्या-क्या चेंजेस आए। और 21वीं सदी के बारे में तो हम जानते ही हैं कि किस तरीके के जो चेंज थे वो आए हैं और वर्तमान समय में आजकल पहनावे को लेकर किस तरीके के क्रेज जो हैं वो चल रहे हैं। ठीक है ना। तो देखिए, तो 18वीं सदी में जन क्रांति और पूंजीवादी विकास के पहले जो था एक तरीके से यूरोप के ज़्यादातर जो लोग थे वो क्षेत्रीय वेशभूषाओं को ही पहनते थे। यानी कि कपड़ों का रंग रूप उनके इलाके और उपलब्ध कपड़ों की किस्म और कीमत से भी तय होता था। और पहनावे जो हैं उनकी शैलियाँ, जो एक तरीके से शैलियाँ होती थी, जो उनकी परंपराएं होती थी, वो उसमें ही बंधे ही रहकर सामाजिक हैसियतों से ही उनकी सामाजिक हैसियतों से उनकी एक तरीके से आ, उनके प, फ़र्क किया जा सकता था, यानी कि उनके बारे में जाना जा सकता था उनको देख करके कि ये एक राजा रजवाड़े के परिवार से हैं या किस परिवार से हैं, ठीक है। तो यानी कि पहनावे का उस समय काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से प्रभाव पड़ता था, उससे हमारे एक पूरी सिचुएशंस का पता चल जाता था कि हम एक राजा रजवाड़े के परिवार से हैं या एक मध्यम वर्ग के परिवार से हैं, एक किसान परिवार से हैं, ठीक है। तो 18वीं सदी के बाद जो है दुनिया का जो अधिकांश हिस्सा है वो पूरी यूरोप के उपनिवेश जो था वो बन गया था। उसमें जनतांत्रिक आदर्शों का पालन हुआ और समाज में औद्योगिक होने की तरह उन प्रक्रियाओं के फलस्वरूप लोगों की जो वेशभूषा थी उसमें पूरे की जो मायने थे वो लोगों के लिए पूरी की तरह बदल गए, यानी कि जो सांस्कृतिक इलाके थे और सामग्री थी वो पूरी की तरह बदल गए। यानी कि जब देशों में आयात निर्यात आना शुरू हुआ, यानी कि जब दो देशों के एक तरीके से रिलेशंस जो थे वो अच्छे होने शुरू हो गए। जैसे कि मैं आपको एक तरीके से वर्तमान समय की यानी कि इक्कीसवीं सदी पर जो सबसे बड़ा प्रभाव पड़ा हमारे पहनावे पर, वो पड़ा हमारा वैश्वीकरण का। तो वैश्वीकरण की आप लोगों को डेफिनेशन अगर पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। तो वैश्वीकरण का शाब्दिक मतलब होता है यानी कि अपने देश की सीमाओं के अंदर न रहकर किसी दूसरे देश की सीमाओं के अंदर व्यापार करना, यही सब जो है वो वैश्वीकरण यानी कि अर्थात ग्लोबलाइजेशन कहलाता है। तो इसमें होता क्या है कि जब दूसरा देश, मानकर चलिए अमेरिका है, कोई व्यापार हमारे देश में करता है, उसने हमारे देश में कंपनी लगाई, ठीक है, तो वो अपनी एक तरीके से भाषा को यहाँ पर लेकर आएगा हमारे देश में, और दूसरा एक पहनावे को भी एक तरीके से लेकर आएगा, और तीसरा जो है एक तरीके से वैश्वीकरण महिलाओं को पूर्ण अधिकार देता है कि उनकी वो जो कंपनी है उसमें वर्क करें। यानी कि भारत में जब तक वैश्वीकरण नहीं आता तो महिलाओं को इतने ज़्यादा अधिकार भी नहीं थे, ठीक है ना। तो वैश्वीकरण एक तरीके से संस्कृति को बदलने में काफ़ी ज़्यादा एक हमें प्रभावी दिखाई देता है, यानी कि जो इक्कीसवीं शताब्दी में हम देखें, बट हम लोग उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के बारे में एक तरीके से डिस्कस कर रहे हैं, तो इसी को कंटिन्यू करते हुए हम अपने पूरे चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए आप लोगों ने सॉरी तो आप लोगों ने देखा होगा जब हम लोगों ने अपना पहला अध्याय जिसमें हमने फ्रांस रेवोल्यूशंस के बारे में बात की थी, तो उसमें कई तरीके के लोग रहते थे, यानी कि सामाजिक और राजनीतिक जीवन में कई पहलुओं में जो फ्रांस था वो बटा हुआ था। यानी कि हमने तीन स्टेट्स के बारे में बात की थी, क्योंकि जो फ्रांस का समाज था वो स्टेट्स में बटा हुआ था। यानी कि पहले में तो हमारे जो किसान थे, व्यवसायी थे, वो आते थे, फिर कुलीन वर्ग में जो हमारे अधिकारी होते थे और जो बड़े बड़े लोग होते थे, वकील, डॉक्टर, ये आते थे, और फिर आते थे हमारे राजा रजवाड़े, ठीक है। तो उसमें हमने देखा था कि जो काफ़ी सारे लोग थे उनकी एक अलग पहचान होती थी समाज में, यानी कि जो राजा रजवाड़े थे उनकी एक अलग पहचान थी, कुलीन वर्गों की एक अलग पहचान थी और किसानों की एक अलग पहचान थी। पर एक तरीके से जो फ्रांस की क्रांति हुई तो उस क्रांति में एक काफ़ी एक नियम जो था वो अपनाया जाता था लोगों के द्वारा, उसको हम सम्पच्यूरी लॉ कहते थे। यानी कि एक सम्पच्यूरी का एक नियम था, उसे हम सम्पच्यूरी लॉ कहते थे। बट जब फ्रांसीसी रेवोल्यूशन हुआ तो फ्रांस के रेवोल्यूशन होने के बाद सम्पच्यूरी लॉ जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गया। आखिर क्यों? तो इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने एक हेडिंग पढ़ ली होगी कि सम्पच्यूरी कानून और सामाजिक उच्च नीच। तो इसमें हम बात करते हैं जो देखिए, तो सम्पच्यूरी कानून क्या था। तो सम्पच्यूरी कानून मैं आपको सीधा सीधा बता दूं, सम्पच्यूरी कानून एक इस तरीके का कानून था जो बताता था कि आप एक रजवाड़े हैं तो रजवाड़ों की तरह आपको एक वेशभूषा में रहना पड़ेगा, यानी कि एक शाही खाना, शाही कपड़े, शाही वेशभूषा आपको जो है वो अपनी रहनी पड़ेगी। अब देखिए, जैसे कि हम थोड़ा और डीपली जानने की कोशिश करते हैं कि क्या, तो मध्यकालीन यूरोप में समाज के विभिन्न जो तबके थे वो परिधान संहिताएं लागू करने के लिए सचमुच के कानून बनाए जाते थे, तो जिनमें कानून के एक तरीके से बारीक ध्यान रखा जाता था। तो बारह सौ चौरानवे से लेकर सत्रह सौ नवासी तक, यानी कि 1789 तक फ्रांस के लोगों से ये उम्मीद की जाती थी कि वो सम्पच्यूरी कानून का पालन करें। तो आखिर ये सम्पच्यूरी कानून था क्या, यानी कि इसका एक्चुअल में मकसद क्या था? तो देखिए, तो समाज के जो निचले तबकों के व्यवहार का नियंत्रण उन्हें खास तरह के कपड़ों और खास व्यंजन खाने की, खेलने की मनाही थी। यानी कि जो नीचे तबकों के लोग थे फ्रांस के समाज के, तो उनको खास तरीके के कपड़े पहनने की एक तरीके से मना थी, उन्हें खास तरीके के खाने के मना थी, यानी कि खास तरीके की जैसे खान पान एक राजाओं का होता था तो केवल वो उस चीज़ को वो इंजॉय जो है वो राजा ही कर सकते थे, यानी कि आम लोगों के बस की बात नहीं थी। ठीक है, तो इसको ही हम एक तरीके से सीधी भाषा में कहें तो ये सम्पच्यूरी कानून था। तो ये सिर्फ आमदनी पर ही लोगों की निर्भर करता था कि उनकी आमदनी क्या है और उनके साल भर के जो कपड़े हैं वो किस तरीके के होंगे। ठीक है, तो सिर्फ शाही खानदान ही नहीं बल्कि बेशकीमती कपड़े जो है वो पहन सकता था। तो इमाइन, फर, रेशम, मखमल या जरी की पोशाक सिर्फ राजा रजवाड़े ही पहन सकते थे और कुलीन से जुड़े कपड़ों के जनसाधारण द्वारा इस्तेमाल पर पाबंदी थी। तो देखिए, जो कुलीन वर्ग था, कुलीन वर्ग वो राजा रजवाड़े थे, तो जो मध्यम वर्ग के लोग कपड़े पहना करते थे, यानी कि वो बिल्कुल एक तरीके से सिंपल कपड़े पहना करते थे। मैं आपको वेशभूषा उसकी दिखाऊंगा चित्रों के द्वारा। और जो राजा रजवाड़े थे वो अपने एक तरीके से एक अलग उनका यूनिक डिज़ाइन होता था, एक यूनिक जो है उनका फैशन होता था जिसे वो फॉलो करते थे। यानी कि खान पान, उनका वेशभूषा जो है वो पूरी अलग होती थी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कपड़ों का हमारे समाज में एक तरीके से हमारी सौम्यता और सभ्यता और संस्कृति पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। उससे हमारे एक तरीके से चरित्र का भी एक तरीके से हमारा पता चल जाता है काफ़ी।
ठीक है ना। तो फ्रांसीसी क्रांति का एक तरीके से जो भेदभाव था, इस चीज़ का भेदभाव समच्यूरी लॉ का एक तरीके से भेदभाव जो था वो ख़त्म कर दिया था, यानी कि फ्रांसीसी रेवोल्यूशन ने। तो जैसे कि हमने अपने पहले अध्याय में पढ़ा था, तो जोकोबिन एक क्लब के बारे में हमने देखा था। तो जोकोबिन जो क्लब था वो सोकुलात इसलिए कहा जाता था क्योंकि जो कुलीन वर्ग के फैशनदार घुटना पहनने वाले लोग थे वो खुद को अलग दिखा सके। तो सोकुलात का शाब्दिक अर्थ मतलब होता था यानी कि बिना घुटने वाले। तो एक तरीके से जो लेडीज जेंट्स हैं वो अलग इसी तरीके के ढीले डाले कपड़ों को पहनते थे। और आमतौर पर कपड़े पहनने के लिए फ्रांसीसी तिरंगों के तीन रंग नीला, सफ़ेद और लाल वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो लोकप्रिय हो गया था, जिसमें तिरंगों के तीन पहनना यानी कि देशभक्ति नागरिक की निशानी बन गया। तो पोशाक के रूप में दूसरे राजनीतिक प्रतीक भी पहनने जाने लगे। तो स्वतंत्रता की निशानी जो थी वो लाल टोपी थी और लंबे पतलून और तिरछी टोपियाँ जिन्हें कांकेड़ कहा जाता था, और पहनावे की सादगी से समानता का प्रभाव जो था वो भाव स्पष्ट होता था। तो इसे देखिए आप लोगों को समचुरी लो एक तरीके से समझ आ गया होगा कि समचुरी लो जो था वो हमारे पहनावे और एक तरीके से वेशभूषा को नियंत्रण और संतुलन में रखने का था, यानी कि जो मध्यम वर्ग के लोग हैं तो वो मध्यम वर्ग के अपने आप को दिखा सके, और जो राजा लोग हैं, राजा रजवाड़े लोग हैं वो उस चीज़ को एंजॉय कर सके, यानी कि एक तरीके से वो नियम जो था वो मध्यम और कुलीन और कुलीन वर्गों पर एक तरीके से काम करता था। ठीक है, तो अब हम इसमें डिस्कस करते हैं जो इसमें हमें दो वर्ड्स दिखे हैं, एक तो इमाइन और एक कॉन्केड। तो फ़र की एक किस्म है, यानी कि इमाइन जो यानी कि फ़र की एक किस्म है, यानी कि एक कपड़ा है एक तरीके का, और कॉन्केड एक तरीके की पहने जाने वाली टोपी है जो एक साइड से, एक साइड से तिरछी होती है। तो देखिए, तो आप एक चित्र वन में देख सकते हैं कि सॉरी, तो 18वीं शताब्दी के इंग्लैंड के उच्च वर्गीय एक जोड़ी है जो कि एक राजा रजवाड़े की आपको लग रही है। तो इसमें आप इनके वेशभूषा देख सकते हैं। तो इसमें वेशभूषा से ही व्यक्ति पहचान सकता है कि ये एक किसान परिवार से हैं, एक राजा रजवाड़े परिवार से हैं, तो एक रिच फैमिली से हैं, आप लोग इसमें देख ही सकते हैं, ठीक है ना। तो इसमें देखिए, तो वेशभूषा इसमें कुछ चित्रों के द्वारा हमें दिखाने की कोशिश की गई है जिससे कि हमें समझ आ जाए कि उस समय जो लोग थे, यानी कि अट्ठारहवीं और सॉरी उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के जो लोग थे वो किस तरीके की वेशभूषाओं को पहनते थे और समचुरी लोग किन चीज़ों को एक तरीके से बताता था। तो देखिए, इसमें आप एक मध्यम वर्गीय महिलाएं देख सकते होंगे जिनमें सत्रह सौ इक्यानवे का एक चित्र है, इसमें ये आप ढीले डाले वस्त्र आप इनको पहने हुए देख सकते हैं। दूसरे चित्र में आप देख सकते हैं कि जो फ्रांसीसी क्रांति है वो उनके स्वयं सेवक है जिनकी एक अलग ही वेशभूषा है। और चित्र दो में आप देख सकते हैं कि फ्रांसीसी क्रांति के दौरान एक कुलीन जोड़ी है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि पूरा जितना भी एक आप ये ड्रेस कोड देख सकते हैं कि किस तरीके का ये एक्सपेंसिव ड्रेस है।
फिर इस चित्र में आप देख सकते हैं एक कुलाथ परिवार जो कि सत्रह सौ तिरानवे का एक चित्र है, जिसमें आप इनकी वेशभूषाओं को देख सकते हैं। तो देखिए समचुरी जो लो था एक तरीके से कपड़ों पर ही एक काम नहीं करता था। समचुरी लो एक काम जब हुआ जब एक तरीके से ऊनी टोपियों का काफ़ी ज़्यादा प्रचलन चला, तो फ्रांस में ये काफ़ी ज़्यादा सारी जो ऊनी टोपियाँ हैं वो बनाई जाती थी और फ्रांस से इंग्लैंड जो है वो इसको भेजी जाती थी। तो इंग्लैंड जब ये टोपियाँ भेजी जाने लगी तो इंग्लैंड में एक लो 26 साल तक का जो था वो चला। इसे भी समचुरी लो की श्रेणी में ही रखा जाता है कि यानी कि जो हर एक छुट्टी होगी, सरकारी जो छुट्टी होगी या कोई भी छुट्टी होगी, तो उस छुट्टी में हर एक व्यक्ति जो है उस टोपी को जो है वो पहनेगा। तो उस टोपी से हुआ क्या, जो एक ऊनी व्यापार था तो ऊनी उद्योग को एक तरीके से खड़ा होने में काफ़ी सारी हेल्प मिली, ठीक है ना। तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने एक तरीके से पहनावे के बारे में डिस्कस किया और थोड़ी बहुत हमने समचुरी लॉ के बारे में एक तरीके से डिस्कस किया कि आखिर में समचुरी लॉ था क्या। तो जिन लोगों को ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो लेक्चर को हमारे लाइक शेयर करना, लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें। और अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, तो आपका निसंदेह ये जो डाउट है आपका वो क्लियर किया जाएगा। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारी वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिल जाए। इसी के साथ हैव ए गुड डे, जय हिंद।